नमस्कार दोस्तों स्वागत हैं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल संजो इन्फॉर्मर में आज हम बात करेंगे फोन पे के बारे में फोन पे से मोबाइल रिचार्च करना पड़ेगा महंगा यूपी आई से पेमेंट पर देनी होगी इतनी फीस फोन पे अब हर ट्रांजेक्शन के लिए यूजर से प्रोसेसिंग फीस लेगा अब आप हर लेन देन के लिए कुछ एडिसनल पेसे खर्च ये बिना पेसे ट्रांसफर नहीं कर पाएंगे कमपनी पचास रुपे से ज़्यदा के किमत वाले मॉबाइल रिचार्ज पर एक रुपे से दो रुपे की रेंज में रिचार्ज फीस लेगा बोलमार्ट के स्वामितो वाला डिजिटल पेमेंट एप फोन पे अब हर ट्रांजेक्शन के लिए यूजर से प्रोसेसिंग पीस लेगा इसका मतलब है कि अब आप हर लेन देन के लिए कुछ एडिसनल पेसे खर्च किये बिना पेसे ट्रांसफर नहीं कर पाएंगे या अपने फोन को रिचार्ज नहीं कर पाएंगे कंपने ने कहा कि वह 50 रुपे से ज़्यादा किमत वाले मॉबाइल रिचार्ज के परती लें देन एक रुपे से दो रुपे की रेंज में फिस चार्ज लेगी पाएंगे पेडिय। पैमेंट ड है जिसने यूपी आधारी टांसफर के लिए चार्ज लेना सुरू किया है पाएंगे अगर आप पचास रुपे तक खर्च नहीं करते हैं तो आपकी डिचल एप दोरा कोई रासी नहीं ली जाएगी भारत में सबसे लोग प्रिय व्यापर ग्रूप से इस्तेमाल किये जाने वाले पेमेंट एप में से एक हैं PTI की एक रिपोर्ट के मुताबिक इसने सितंबर में अपने प्लेटफॉर्म पर 165 क्रोड से ज़्यादा UPI ट्रांजेक्शन दर्जी किये हैं जिसमें एप सेग्मेंट में 40% से जब्दा हिस्सेदारी हैं PTIM और Google Pay की तरह एप फोन पे का स्तेमाल वीम व्यूपाई के साथ साथ पेसे ट्रांसफर करने कई बेंग अकाउंट का परबंदन करने, अकाउंट बेलिंस की जाच करने SBI, HDFC, ICICI और 144 प्लस बेंग को जैसे कई बेंग अकाउंट को एड़ करने के लिए किया जा सकता है प्रिपेड मॉबाइल नमबर जैसे Jio, Vodafone, Idea, ATL आदी को रिचार्ज करें DTS जैसे Tata Sky, ATL, Sun Direct, Video Phone आदी को रिचार्ज कर सकते हैं अलग-अलग बिलों का पेमेंट करना और बहुत कुछ आप PhoneWay का स्तेमाल करके इंसूरेंस पोलिसी को रिन्यू भी करा सकते हैं PhoneWay ने कहा कि हम सुल्क लेने वाले एक मात्र कंपनी या भुकतान प्लेटफॉर्म नहीं है बिलों बुकतान एक छोटा सा सुल्क देना एक स्टेंडर्ड इंडिस्ट्री प्रेक्टिस है और अन्य बिलों वेबसाइटों को बुकतान प्लेटफॉर्म द्वारा भी किया चाता है हम केवल क्रेडिट कार्ड से बुकतान पर प्रोसेसिंग फीस लेते हैं बुकतान क 자기 बार इंड़ छोटाए जांसे प्लेट।